हेलो एवरीवन, नमस्कार। 3 जून 2021 है और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए या एक सजेशन आप लोगों से चाहिए। हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं कि रेगुलर बेसिस पर एक करंट अफेयर की स्पेसिफिक सीरीज जो है वो आप लोगों के लिए शुरू की जाए। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे इस इनिशिएटिव को तो सुबह 5 बजे 15 से 20 मिनट की वीडियो आप लोगों को मिलेगी और इसमें हम लोग क्या डिस्कशन करेंगे उसके बारे में आप लोगों को इस छोटे से वीडियो में बताना चाहता हूँ। 3 जून 2021 जैसे कि आज है, तो इसमें हम लोग बेसिकली क्या करेंगे, जैसे यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है, जैसे ऑल इंडिया रेडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन ली गई और जैसे एग्रीकल्चर मिनिस्टर ने लॉन्च किया मिनी किट प्रोग्राम क्या है, राइट। मिनी किट प्रोग्राम जो है वो एक डिस्ट्रीब्यूशन करना है सीड मिनी किट्स को, और ये basically varieties of varieties of seed जो है फार्मर को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इसमें national seed corporation, N S C, NAFED या सेंट्रल एजेंसीज के थ्रू जो है ये कहीं ना कहीं लॉन्च किया जाएगा, इनिशिएट किया जाएगा। और इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन के अंडर भी इस इनिशिएट को आगे बढ़ाएंगी और मेजर खरीफ क्रॉप्स इस तरह की चीज़ें हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो ऑल इंडिया रेडियो पर नेशनल इंटरनेशनल जो है वो इंक्लूड होगी। इसके अलावा दूसरे जो न्यूज़पेपर है जिसमें टाइम्स ऑफ इंडिया है, फाइनेंशियल एक्सप्रेस है या इंडियन एक्सप्रेस है, इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट PIB, इनमें से जो मेजर मेजर इन्फॉर्मेशन होगी उनमें टू द पॉइंट ब्रीफ में हम लोग डिस्कशन करेंगे। और ये डेडिकेट होगी यूपीएससी के लिए, लेकिन ये सभी एग्जामिनेशन के लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट होगी। इसके अलावा जैसे इसी ऑल इंडिया रेडियो पर सेकंड इन्फॉर्मेशन दी गई कि जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा मिश्रा जो है वो उन्होंने नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के चेयरमैन के रूप में चार्ज लिया। तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन क्या है और इसके बारे में बेसिकली कौन-कौन इसको कौन अपॉइंट करते हैं, इसके सिलेक्शन के लिए एक पैनल कौन सा है, जैसे यहाँ पर मेंशन किया गया है। इस पैनल में prime minister Narendra Modi, home minister Amit Shah, Lok Sabha speaker Om Birla, deputy chairman of the Rajya Sabha जो Harivansh and leader of the opposition in Rajya Sabha Mallikarjun Kharge, ये इसमें मेजर रोल थे। और जस्टिस अरुण मिश्रा रिटायर्ड है सुप्रीम कोर्ट के जज, तो इनके बारे में या इस तरह की इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ डिस्कशन की जाएगी। इसके अलावा जैसे यहाँ पर बात की जा रही है ट्वेल्थ क्लीन एनर्जी मिनिस्ट्रियल एक मीटिंग होती है चिली के अंदर और इसके अंदर डिस्कशन किया गया इंडिया के साथ साथ यूके, उन्होंने एक लॉन्च किया है कि इंडस्ट्रियल एनर्जी एफिशिएंसी को जो है वो कहीं ना कहीं यूज़ किया जाए, प्रमोट किया जाए और डीप डीकार्बनाइजेशन इनिशिएटिव को जो है सपोर्ट करेंगे इस इनिशिएटिव के थ्रू। तो इस तरह की इनिशिएटिव जो है, इस तरह के मिशन, इस तरह की मीटिंग या दुनिया भर में क्या चीज़ें चल रही हैं उन सब के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे ब्रीफ में and to the point, right. इनके अलावा जैसे ईरान में आज एक मेजर वारशिप के अंदर आग लग गई थी और ये गल्फ ऑफ ओमान में सिंक कर गया। तो गल्फ ऑफ ओमान क्या है, पर्शियन गल्फ क्या है या स्ट्रेट ऑफ हार्मुज की ज्योग्राफिकल लोकेशन क्या है, उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग जो है डिस्कशन करेंगे। एक और इन्फॉर्मेशन जैसे आज न्यूज़ में आई थी डिजिटल सर्विसेज टैक्स को लेकर, और इसमें भारत की भारत के ऊपर इस तरह के टैक्स या टैरिफ इम्पोज किए जा सकते हैं। भारत के साथ 5 कंट्री और है जिनको जिनके ऊपर जो यूएस टैरिफ इम्पोज कर सकता है। इस तरह की इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूपीएससी ने एक बार क्वेश्चन पूछा था कि इंडिया वो कंट्री है जिन्होंने फर्स्ट कंट्री जिन्होंने छः परसेंट का इक्वलाइजेशन लेवी जो है वो एक तरीके से इनिशिएट करी थी, इंट्रोड्यूस करी थी, और इसके बाद इसको ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज के नाम से या डिजिटल एडवर्टाइजिंग टैक्सीज के नाम से भी जानते हैं। 2020 के अंदर इस तरह का एक स्कोप या उसके बाद सभी डिजिटल ट्रांजैक्शन पर इस तरह की चीज़ें लागू कर दी गई। तो ये एक जस्ट वीडियो है आउटलाइन की तरह कि इस तरह का वीडियो हो सकता है जिसमें हम लोग बेसिक इन्फॉर्मेशन, जिसमें PIB, Indian एक्सप्रेस या फाइनेंशियल एक्सप्रेस, मिंट या दूसरे जितने न्यूज़पेपर हैं या दुनिया भर की जो न्यूज़ हैं, कंट्री कौन सी न्यूज़ में है, प्लेसेस कौन सा न्यूज़ में है, या कोई वर्ड या कोई टर्म न्यूज़ में उसका क्या यूटिलाइजेशन हो सकता है अपने एग्जाम पर्सपेक्टिव से, उनके बारे में ब्रीफ में आप लोगों के साथ डिस्कशन करेंगे। तो अगर ये सीरीज़ आप चाहते हैं कि कंटिन्यू की जाए, इनिशिएट की जाए, आगे बढ़ाई जाए, तो इसके लिए आप लोग नीचे कमेंट करना और अपने सजेशन भी देना। और उसके बाद अगर आप इसमें पॉजिटिवली रिएक्ट करते हैं तो डेफिनेटली ये सीरीज़ कंटिन्यू बेस पर आपको सुबह पाँच बजे मिलेगी और द हिंदू हमारा एज यूजुअल चलता रहेगा। थैंक यू ऑल, जय हिंद।